जितना समय मुझे वीडियो बनाने में नहीं लगता, उससे तीन गुना अधिक समय, ज्यादा समय मुझे वीडियो के thumbnail बनाने में लगता है। अब आखिर मैंने ऐसा क्यों बोला दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप एक achha thumbnail बनाना चाहते हैं, YouTube पर सर्वाइव करना चाहते हैं, YouTube पर अपने चैनल को ग्रो कराना चाहते हैं ना, तो आज की ये वीडियो आप बिल्कुल देख लेना दोस्तों। अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं ना, तो आज की इस वीडियो में आपको बहुत ज्यादा ट्रिक और तरीका आपको मैं बताने वाला हूं जिससे आप अपने चैनल को बूस्ट करा सकते हैं, अपने चैनल के वीडियोस को आप रैंक में ला सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर और रीच अपने चैनल तक ला सकते हैं। आज मैं भी दोस्तों बिल्कुल ग्राउंड लेवल की बात करूंगा, मैं कोई हवा हवाई बात नहीं करूंगा। जो रियलिटी है youtube पर, क्या आखिर चलता है, किस वजह से चैनल ग्रो होते हैं, वो चीजें मैं इस video में आपको बताने वाला हूं। दोस्तों सबसे पहले आप सभी लोगों को, जो लोग मुझे देख रहे हैं, आप सभी को मैरी क्रिसमस। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कोई भी वीडियो हो, आप कितना भी अच्छा बना लो, वीडियो का आपका जो कंटेंट है वो मैटर नहीं करता। सबसे पहला जो आपका होता है वो होता है आपका वीडियो का thumbnail. अगर आपका thumbnail अच्छा नहीं हुआ दोस्तों, तो फिर आप अपने चैनल पर जो ऑडियंस है उनको आप अपने वीडियो पर क्लिक नहीं करा पाएंगे, ये मैं लिख कर दे रहा हूं। तो आपको सबसे पहले ये क्या करना है कि आपको अपने thumbnail को इंप्रूव करना है, thumbnail को अच्छा बनाना है। आखिर जो मैं अपने चैनल के thumbnail बनाता हूं, आखिर मैं कैसे बनाता हूं, आज मैं सारी चीजें आपको बताने वाला हूं कि कौन सा ऐप यूज करता हूं, कौन सा तरीका अपनाता हूं, कौन सी ट्रिक अप्लाई करता हूं, क्या मैं सोचता हूं, वो चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों जब हम कोई भी thumbnail बनाते हैं, सबसे पहले thumbnail बनाना मतलब ऐसे ही सो ऐसे ही डिजाइन कर लेना, ये चीजें नहीं होती। जितना समय हमें, मुझे, मैं अपनी रियल बात बता रहा हूं, जितना वीडियो में मुझे टाइम नहीं लगता दोस्तों, उससे ज्यादा तीन गुना भी वीडियो में, वीडियो से ज्यादा मुझे thumbnail बनाने में टाइम लग जाता है। उसका रीजन क्या है दोस्तों, जो चीजें होती हैं आप वीडियो में सारा जो भी आपका कैसा भी वीडियो है आप पूरी चीजें बताते हैं कि ये आपका जो भी चीजें आप बता रहे हैं, लेकिन जो thumbnail होता है उस पर आपको एक ही उतनी फोटो में ही आपको सारे जो आपने वीडियो में बताया है वो चीजें आपको मेंशन करनी होती है। अब आप अपने thumbnail में पूरा लिख तो सकते नहीं कि आखिर आपने वीडियो में क्या बताया, सही कहा ना मैंने दोस्तों। एक बात होती है clickbait, youtube पर जो clickbait करता है, clickbait सभी लोग करते हैं। मैं आपको बता दूं, कोई कहे कि मैं clickbait नहीं किया हूं, जितने भी बड़े चैनल खड़े हुए हैं सभी ने clickbait किया है। और clickbait करने के तरीके क्या हैं वो मैं आपको बताता हूं, किस किस वे से लोग clickbait करते हैं। दोस्तों कई बार आपने देखा होगा लोग सिर्फ वीडियो जो आपका thumbnail होता है सिर्फ फोटोज लगाकर clickbait करते हैं। फोटोज ही ऐसे लगाते हैं, ऐसा सस्पेंस क्रिएट करते हैं कि फोटो को देखते ही आप समझ नहीं पाएंगे कि आखिर वीडियो में क्या है, उसको क्लिक करना ही पड़ेगा अगर उसको जानना है उस चीज के बारे में। सबसे पहला हो गया कि आपको फोटो से ही आपको एक सस्पेंस क्रिएट करना है, clickbait बनाना है। एक दूसरा ऑप्शन होता है कि आप अपने जो वीडियो में कुछ ऐसे कीवर्ड लिखकर, कुछ चीजें ऐसे बोल बताकर, कुछ आप लिखकर लिख सकते हैं, उससे आप अपने वीडियो को आपके thumbnail में जो आपने लिखा है उससे आप अपने thumbnail को clickbait बनाते हैं, अपनी फोटो लगाते हैं और भी कुछ चीजें लगाकर, कई सारे इमेजेस पीएनजी फाइल लगाकर आप उसको clickbait बनाने की कोशिश करते हैं। और जो तीसरा होता है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, जो शायद आपके लिए जरूरी है, जो शायद मैं भी अप्लाई करता हूं। आपको क्या करना है, कुछ चीजें होती हैं कि आप जो वीडियो में बताए हैं उसको आप डायरेक्टली नहीं बता सकते। भाई कोई भी बात होगी आपको किसी से बोलना है, अगर आप डायरेक्ट बोलेंगे तो शायद उसको बुरा लग सकता है, ठीक है, मतलब वो चीजें डायरेक्ट नहीं समझ सकता है, समझ भी सकता है, लेकिन आपको YouTube कुछ अलग तरीके से काम करता है क्योंकि इस पर आपको ज्यादा से ज्यादा ऑडियंस लानी होती है। वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना। अगर वीडियो आपको पसंद आ जाए दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं वीडियो अच्छी लग जाए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर नहीं किया है। Thank you. अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि जो मैं तरीका अपनाता हूं, आप कोई भी, मैं जैसे कोई भी आप कंटेंट क्रिएट करता हूं, कोई भी वीडियो बनाता हूं तो उससे वीडियो बना, बन गया, इसके बाद मैं सोचता हूं कि आखिर जो मैंने बताया है इसको मैं कैसे रिप्रेजेंट कर सकता हूं, कैसे लोगों को एक टैग लाइन, एक टाइटल होता है, एक ऐसा क्या कहते हैं ना मोटिवेशन दे सकता हूं, कैसे मैं यहां पर ऐसे टेक्स्ट डाल सकता हूं, कौन सी ऐसी शायरी या फिर लाइन लिख सकता हूं जिससे ज्यादा से ज्यादा ये clickbait बन सके और वो रिलेटेड हो हमारे वीडियो से भी। दोनों से ये मैटर करता है कि हम आपके वीडियो से भी रिलेटेड हो, आपके ए, ए, जो thumbnail हो उससे दोनों से रिलेशन होना चाहिए। तो इसके लिए आपको सोचना पड़ता है, सोचने के लिए टाइम लगाना पड़ेगा आपको, कुछ ऐसे लाइंस आपको सोचनी पड़ेगी जो ज्यादा से ज्यादा clickbait हो, जिससे आपकी, आपके जिसके सामने आते ही आप वो इंसान आपकी वीडियो पे क्लिक करने की कोशिश करे। मैंने अपने चैनल पे बहुत सारे thumbnail बनाए हैं, आपने देखे होंगे। मैं यहां पर आपको कुछ डेमो दिखा देता हूं, ठीक है, डेमो दिखा देता हूं, शायद उससे आपको कुछ सीख मिल जाए, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहां पर मैंने एक ये बनाया था my first blog करके, आप देखे होंगे, इस पर काफी सारे लोग ट्राइपॉड लगाते हैं, कुछ ऐसा लगाते हैं, तो मैंने यहां पर एक सर्प लगाया था, कुछ नया किया, कुछ यूनिक किया, जिससे सामने वाला देखेगा ना तो एक बार जरूर सोचेगा कि आखिर ऐसा क्या है इस वीडियो में। तो उसको मजबूर करना है आपको, कोई भी हो ऑडियंस को आपको मजबूर करना है, जबरदस्ती वो आपके वीडियो पे क्लिक नहीं करेगा। आपको कुछ ऐसा डालना है thumbnail में जिससे वो आपके thumbnail पे क्लिक करे। मैं भी बताता हूं कि आखिर मैं कौन से ऐप से बनाता हूं और क्या-क्या मैं चीजें कहां से कहां से प्रोवाइड इमेजेस लेता हूं, कैसे उसको पीएनजी में बनाता हूं, सारी चीजें मैं आपको बता दूंगा। और भी देखिए मैंने बहुत सारी यहाँ पर thumbnail बनाए। मैंने यहाँ पर एक शंकर जी का बताया था, काफी सारे लोग बोल रहे थे कि आपने ये दो thumbnail बनाए हैं, ये बहुत ज्यादा clickbait है। मतलब मैंने एज ए वीडियो में बताया था कि जो, जो भी इंसान है वो अगर किसी के लिए अच्छा काम करता है तो वो एज ए गॉड होता है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगाया, मैंने मतलब इमेज को बिल्कुल कन्वर्ट किया एज ए गॉड में, मतलब उसको ऐसे रिप्रेजेंट किया कि लोग अगर देखें उसको तो लगे कि भाई कैसे भगवान हो गया वो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको रिप्रेजेंट करना होता है। कोई भी thumbnail आपको बनाना है थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, clickbait बनाना पड़ेगा। जो तीसरा तरीका मैं आपको बता रहा हूं, जो शायद मैं यूज करता हूं।
और अगर आप शायद इस तरीके से काम करेंगे तो आप भी अगर ज्यादा से ज्यादा टाइम अपने कंटेंट से ज्यादा आप अपने thumbnail पे दीजिए, क्योंकि YouTube पर कोई भी वीडियो वायरल होने के तीन चांसेस होते हैं, याद रखना। मैं आपको बता रहा हूं, सबको ही नहीं बताएगा, मैं आपको बता रहा हूं। मैं अपने चैनल को एनालाइज करके और भी पहले भी मैंने सारी चीजें बताई हैं। पहला होता है आपका ऑडियंस रीच, ऑडियंस रीच और आपका जो क्लिक थ्रू रेट होता है ये डिपेंड करता है आपके thumbnail पे, बात समझ लेना, ये thumbnail पे डिपेंड करता है। और तीसरा होता है ऑडियंस रिटेंशन वॉच टाइम, वो आपके कंटेंट पे डिपेंड करता है। तो सबसे पहले आप दोनों चीज पे फोकस करेंगे, जो thumbnail है ये आप, क्योंकि अगर YouTube किसी को सजेस्ट करेगा तो वहां पर अगर आपकी वीडियो जाएगी तो उसमें अगर आपका thumbnail अच्छा नहीं होगा तो आपको क्लिक थ्रू रेट अच्छा नहीं मिलेगा। तभी मैं बोलता हूं कि thumbnail में थोड़ा सा ज्यादा टाइम दीजिए अपने thumbnail को इंप्रूव करने में, अच्छे से अच्छा बनाने में। अब मैं आपको बताता हूं कि मैं thumbnail कैसे बनाता हूं। दोस्तों मैं thumbnail मैं आपको बताता हूं पिक्सल लैब से बनाता हूं, बात समझ लेना। ये पिक्सल लैब एप्लीकेशन है जिससे मैं thumbnail बनाता हूं, ठीक है, मैं इसी ऐप से बनाता हूं। कैसे बनाता हूं, यहां पर नीचे आप देख सकते हैं, यहां पर आपको जाना है, यहां से इमेज साइज क्लिक करना होता है, यहां से कस्टम पे जाके यहां से youtube thumbnail का ऑप्शन सेलेक्ट करता हूं और यहां से ओके कर देता हूं, ठीक है। अब आपके सामने बैकग्राउंड आ गया। अब यहां पर आपको बैकग्राउंड का कलर अगर आपको चेंज करना है तो यहां से आप अपने हिसाब से जो भी बैकग्राउंड का कलर रखना चाहते हैं, आप कलर सिंपल कलर रखना चाहते हैं सिंपल रख सकते हैं। तो मतलब ये आपको डिसाइड करना है, ग्रेडियंट कलर चाहते हैं, मल्टी कलर, तो वो भी आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये तो आपकी बात होगी कि आप कोई भी बैकग्राउंड कलर लेना चाहते हैं। अब इसके बाद मैं आपको बता दूं, जो भी यहां पर जो भी इमेज ऐड करनी होती है आप यहां पर क्लिक करके इंपोर्ट कर सकते हैं। कोई भी इमेज, जैसे मुझे अपनी इमेज लगानी है तो मैं अपनी इमेज लगा सकता हूं यहां से इंपोर्ट करके। मैं और भी आपको दिखा देता हूं, जैसे मान लीजिए ये इमेज है, मैं इसे इंपोर्ट करता हूं, यहां से आप रोटेट कर सकते हैं। सारी चीजें ये आपको सीखना पड़ेगा कि कैसे आपको एडिट करना है, कैसे रोटेट करना है, ठीक है। अब मैं इमेज यहां पर लगा देता हूं, देखिए सेट कर देता हूं, ठीक है, सेट कर दिया। अब कुछ सोचना पड़ेगा, सबसे पहले thumbnail बनाने से पहले आपको कुछ सोचना है कि आखिर क्या-क्या इमेज मैं लगा सकता हूं, क्या मैं टैगलाइन लिख सकता हूं जिससे ज्यादा से ज्यादा clickbait बन सके, और सारी चीजें यहीं पर आपको अवेलेबल हैं। टेक्स्ट ऐड करना है, टेक्स्ट, करंट डेट, जो भी सेव गैलरी से इमेज लेनी है, सारी चीजें आप स्टिकर्स लेने हैं, सब यहीं से आप ले सकते हैं। इसी से मैं thumbnail बनाता हूं और इसी से आपको बनाना है, बात समझना आप, ठीक है। अब कोई भी इमेज अगर आपको पीएनजी बनानी होती है, मान लीजिए कोई इमेज है आपको पीएनजी बनानी है, उसके लिए मैं क्या करता हूं, मान लीजिए कोई इमेज चाहिए मुझे गूगल से, तो मैं यहां पर कोई भी इमेज सर्च करने से पहले मैं यहां पर लिख लेता हूं पीएनजी डॉट पीएनजी लगा देता हूं, तो वो इमेज मुझे मिल जाती है, फिर मैं उसे डाउनलोड कर लेता हूं। इसी के थ्रू मैं उसको पीएनजी में कन्वर्ट भी करता हूं। ऑनलाइन वेबसाइट है रिमूव बीजी डॉट इन, वहां से मैं अपने कोई भी इमेज हो उसको आप एक पांच सेकंड के अंदर आप बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। आपको एक एक करके करने की जरूरत नहीं है, तुरंत रिमूव हो जाएगा। अब thumbnail मैं इसी ऐप से बनाता हूं। जो भी चीजें मुझे ऐड करनी होती हैं, टेक्स्ट ऐड करना होता है, मैं टेक्स्ट यहां से करता हूं। यहां पर क्लिक करके आप यहां से इंग्लिश में टैग, इंग्लिश में, हिंदी में जो भी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर जो भी बोला यहाँ पर आ चुका है। अब इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज करना है, जहां जैसे भी आपको सेट करना है, बैकग्राउंड में कुछ इसका बैकग्राउंड लगाना है वो भी लगा सकते हैं आप, कलर सिलेक्शन कर सकते हैं इस तरीके से। और इसका अगर फॉन्ट स्टाइल चेंज करना है, फॉन्ट पे जाते हैं, यहाँ से आपको काफ़ी काफ़ी सारे फॉन्ट मिल जाते हैं जो मैंने बाय डिफॉल्ट डाउनलोड करके रखा है, जो आप ऐड कर सकते हैं अपने वीडियो में। तो इसी ऐप से मैं डिजाइन करता हूं, ये आपको सीखना पड़ेगा। मैंने आपको सारी चीजें बता दी कि आखिर कैसे आप thumbnail बनाएंगे और मैं कैसे कितना टाइम देता हूं youtube thumbnail बनाने में। अगर आप ये चीजें करने लगोगे ना दोस्तों, तो 100% लाइफ टाइम आप youtube से अर्निंग कर पाओगे और आप youtube पे सर्वाइव कर पाओगे। आशा करता हूं जो चीजें मैंने आपको बताई, मैं पिक्सल लैब से बनाता हूं, आप एक बार ट्राई करना, नहीं आए तो आप कमेंट करना, मैं पूरी फुल वीडियो बना के दूंगा कि कैसे मैं पिक्सल लैब से अपना thumbnail एडिट करता हूं। आशा करता हूं इस video में आपको जो भी मैंने आपको चीजें बताई आपको समझ में आ गई होंगी। दोस्तों फिर मिलता हूं एक और कमाल की वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।